हेलो स्टुडेंट्स कैसे आप सब देर स्टुडेंट्स लास्ट लेक्चर में हमने हिडन गुडविल विद रिवेलवेशन अफ असेट्स लाइबिटी इस टोपिक पर डिसकेशन किया था आज हम जो डिसकेशन करेंगे आज का जो हमारा टोपिक है अजेस्टमेंट ऑफ इस टोपिक पर हम डिसकेशन करेंगे इस कोशन में इस तरह के कोशन में हम क्या करेंगे कि जो न्यू पार्टनर्स की जो कैपिटल है वो हमें गीवन नहीं होगी और वो कैपिटल हम जो ओल्ड पार्टनर्स है उनकी कैपिटल के बेस पर हम न्यू पार्टनर की कैपिटल क् ओके, जिस तरीके से आपको question में given हो, जिस तरह की information आपको question में given हो, उसी के according हम new partner की capital है वो क्या करेंगे, calculate करेंगे, समझ गे, तो हमने एक अच्छा सा question लिया है, इससे यह जो आपका concept है, वो बिलकुल clear हो जाएगा, ओके, तो देखो, इस question में हमें करना क्या है, पहले हम इ step है, क्या, reading का, वो complete करते हैं, question number 79 है आपकी book में, देख लेना, P and Q, R partner, selling profit in the ratio of 3 is to 1, कौन, कितना ratio का, 3 is to 1, R is admitted and the partners decide to share future profit in the ratio of 2 is to 1 is to 1, आपको question में old ratio given है, new ratio given है, आप sacrificing ratio calculate कर सकते हो, P का old ratio 3 by 4 और Q का old ratio 1 by 4, लेकिन यहाँ पे जो Q का old ratio कितना है, जो new ratio वो भी कितना है, 1 by 4, 2 by 4, 1 by 4, 1 by 4, यानि जो R का जो, sorry, जो Q का जो old ratio और जो new ratio वो दोनों ही 1 by 4, 1 by 4 है, so, जो Q है, वो ना तो sacrifice करेगा, ना क्या करेगा, gain करेगा, sacrifice only कौन करेगा, P, कौन sacrifice कर रहा है यहाँ पे, कि वाज़ जो P है, वो ही क्या करेगा, sacrifice करेगा, ओके, so, जो भी Goodwill का share, जो credit किया जाएगा, वो किसके account में किया जाएगा, P के account में, next, इस question में क्या given है, हमें balance sheet given है, the balance sheet of P and Q, as at 31st March 2018, यह हमें उनकी balance sheet given है, creditors, profit and loss account, यह liability side given है, तो इस profit and loss account का कौन सा balance है, credit balance है, यह क्या है, profit है, तो इस profit and loss partner के capital account में credit कर देंगे, पताने ही क्या entry करेंगे, क्योंकि इसका कौन सा balance है, credit balance है, तो entry करेंगे, तो इसको क्या कर देंगे, debit कर देंगे, क्योंकि इसको distribute करना है, और credit किसको करेंगे, जो भी partners है, old partners, P and Q, यहनिजिका, entry हो जाएगी, profit and loss account debit to P's capital account to Q's capital account, सेंस्ट इस प्रींड ये सारी इंफोरनेशें अभको गीन है को अब कि बैंक का बालना जितनी भी ट्राउंजेक्शन हो सके तो आप किसमें करोगे बैंक में अकेिफ नेक्स्ट हमें अजस्टमेंट गिया इसकोशन में पार्ट अफ दिस तोग विच्छ आपट पीष एट थाउजंद फीफीफ दितॉजिंग कुछ पार्ट है इस टोग का वह हमें इस टोग में इंकूद ऑन तोग को राइड तोग कमारे फिफिटावंद न है प्ष्टॉरेज के करण क्या हो गया? देमेज हो गया उससे हमें है सिर्फ कितनी रुपीज हो चुका? कितनी रुपीज वसूल हो चुका? वसूल हो सका? 2,000 इस से हमें कितनी रिलाईज हुआ only 2,000 So मैं लोज कितने और रुप गया? 2,000 रुपीज हमें रिलाइज हुआ उसे, जो भी इसकी स्क्रैप वैलो थी, तूट गया, फूट गया, जो भी उसे, कबार में हमने जो उसको बेचा, तो इसकी स्क्रैप वैलो में कितने रिसी हुई, 2,000, okay, तो 6,000 का क्या हो गया, लोस, ये लोस हम कहां से राइट अफ करें अब हमारे लिए इक कोई ळाया ऑग है, और कोई पछा क्या है, तो इसको बिल क्या है, छो लाइड- आफ वह बहुत ही, जो भी उसकी normal value है उससे में ज़्यादा दिखार रखा यह व व लेले यानि यह जदै दिखाया है आप बढ़ा एसकी normal value उससे ज़्यादा कर्की या निचंट करें, तो पर दिखाना है तो हमें क्या एसकी normal value उससे मुझकर रखा नह जाते हैं सो हमें क्या करना इसकी वैलू को कम करना है यह हमारे लोस है रिवैलिएशन के डेविट में और मसिनरी की वैलू 20,000 से लेस करके हम शो कर देंगे नेक्स्ट प्रिमिसेज भी एप्रिशेटेटी टू रुपीज थ्री लैक जो प्रिमिसेज यह वो थ्री लैक रुपीज तक देखो टू वर्ड है तो यानि बढ़कर वो तीन लाग रुपए हो गए प्रिमिसेज मींस बिलिदिंग तो कितना है टू लैक सेवेंटी से प्रिमिसेज की वेलू क्या हो गई इंक्रीज हो गई यह प्रोफिट हो गया यह हम काशो करेंगे रिवेलेशन के क्रेइट साइड ओके नेक्स्ट प्रिपेड एक्सपेंसेज भी ब्रोट डाउन टू देखो वर्ड क्या है टू यानि वो घटकर हो गए इतने कितने हो ग अगर वाई वर्ड होता तो यानि 40% से डिक्रीज हो जाते ठीक है तो यह तो और वाई का स्टेशल ज्यान रखना है आपने ठीक है आर के शेर की गुडविल आपको गयो है बट ही इस अनेबल टो ब्रिंग इटिंग कैस लेकिन आर इस गुडविल को कैस में नहीं लेका है तो हम कास लेंगे आर के करेंट अकॉंट से और सैक्रिफाइज ओनली कौन कर रहा है क्योंकि जब हम ओल्ड माइल अनिय गरेंगे त तो हम इस कैस लेका है तो हम इस कोरेंगे पहले पी और क्यों की जो कैपिटल है उसके according firm की capital calculate करेंगे and then हम किसकी capital calculate करेंगे उसके base पर R की capital calculate करेंगे जो P और Q के base पर firm की capital calculate करेंगे उस firm की capital में से हम किसका share निकाल लेंगे R का ओके लेकिन P और Q की जो capital जो आप के base पर जो firm की capital calculate करोगे तो P और Q की वो कौनसी capital होनी चाहिए जितनी भी यह आपको adjustment given है profit loss की जो भी entry की जो भी goodwill की जो भी adjustment आप given है उन adjustment को करने के बाद जो P or Q की capital आएगी उसके base पर आपको firm की capital calculate करने है ओके? तो यह जो R की जो हम capital calculate करेंगे यह सबसे last में calculate करेंगे तो पहले हमने question को normally read कर लिया है ठीक है और second step है वो हमारा क्या है 4 minutes को prepare करना वो भी हम already कर चुके है third step है वो हमारा क्या है कि one by one एक एक adjustment को sold करते चलेंगे जिसकी जहाँ posting करने है hand to hand क्या करेंगे? posting करेंगे, okay? देखो, so हम next step है उसको follow करते हैं हमारा जो next step है, adjustment को read करेंगे part of stock हमने पहली read कर चुके है तो यह stock 8000 रुपीज का जो stock था, वो badly क्या हो गया? damage के करण क्या हो गया? badly storage के करण क्या हो गया? damage हो गया और उससे सिर्फ हमें 2000 रुपीज रिलाइज हुआ तो stock की value कितनी कम हो गई? 8000 कम हो भी और हमें 2000 रुपीज रिलाइज हुआ तो हम इसके लिए entry क्या करेंगे? हमें question में bank का balance given है तो transaction हम bank में कर देंगे bank account debit हमें कितना रुपीज रिलाइज हुआ? 2000, right? और stock हमारा कितना रुपीज का गया? कितना रुपीज का stock था? 8000 का stock था वो क्या हो गया? Distored हो गया So, stock की value कितनी कम हो जाएगी? 8000 कितनी कम हो जाएगी? 8000 Right? 2000 हमें realize हुआ और stock हमारे पास कितनी, stock की value कितनी कम हो गई? 8000 So, loss कितने का हो गया? 6000 का, तो 6000 का हमें क्या हो गया? Loss हो गया इस loss को हम कहां से write-off करेंगे? Revaluation Account से कहां से करेंगे? Revaluation का 6000 का समझगे? So, इसको हम क्या कर देते हैं? Hand to hand posting कर देते हैं Revaluation Account debit हो जाएगा हमें loss हो जाएगा कितने का? 6000 रुपीज का loss हो गया Stock की value कितने से कम हो गई? 8000 से So, यहाँ पे जो stock है Stock की value हम 8000 से कम करके Show कर जाएगे 150,000 सा तो हम यहाँ तो कितना दिखाएगे? 140,000 आप कहोगे कि सर यह तो 6000 का loss हो है 6000 से हमें करनी चीए 6000 से कम नहीं हमें 2000 रुपीज है हम यहाँ पे इसमें add करके नहीं दिखाएगे इसमें से 6000 less नहीं करेंगे बलकि जो 2000 जो में realize हुआ है वो किसमें दिखाएगे हो? bank में Show करेंगे So bank का जो balance है वो हमारा 15,000 है कितना thousand है? 15,000 इसी में हम 2000 क्या कर देंगे? add कर देंगे मैं नीचे Show कर रहा हूँ 15,000 प्लस क्या कर दोगे? 2000 Clear right? Okay? और stock की value 8000 से कम होग कम कर कर चो कर दी bank account debit हो रहा था bank में यह debit हो रहा था तो bank मेंने 2000 रुपीज प्लस कर दिया revelation account debit हो रहा था तो revelation को debit कर दिया जो करना था hand to end कर दिया Okay? next next point क्या है bill 4 रुपीज 7,000 for electric charges having omitted to be recorded एक bill था जिसको record करना भूल गए तो यह जो bill जिसकी payment करनी थी तो यह अमर लिए क्या है? liabilities है liabilities increase होगी तो क्या होगा अमर लिए क्या होगा? loss होएगा so loss होएगा तो revaluation account के debit में show करेंगे क्या? किसकी value? outstanding bill आप show कर सकते हो क्या यह? outstanding bill of electric charges कितना रुपीज है? 7,000 और इसको hand to hand आपने क्या करना है? balance sheet में भी show करना है outstanding electric bill outstanding electric bill कितनी amount है इसकी? 7,000 किलिए रहे? okay next plant and machine was found over valued by 20,000 यानि plant and machine की जो भी normal value सी उससे 20,000 over over जादा जादा दिखाया गया है समझगे? so इसको क्या करना है? कम करना है normal जो उसकी normal value बैल्यू है उस पर करना है 20,000 से जादा show किया गया तो planting and machine की value कितनी है? 1,400,000 इसको 20,000 से कम करना है so हम यहां पे planting and machine की value बैल्यू करेंगे तो यह हमारे लीगा हो जाएगा लोस हो जाएगा लोस होएगा न प्रोफिट से हूं को ट्रेट साइड चो करेंगेASE पेंगे नेक्स्ट नेक्स्य वा में गीवन है प्रिपेड एक्सपेंसी स्वरी पीजडिवी एप्रीशेटिटी नूर्पीस तु वड यानि थ्री लैक रुपीज के वह हो गए बढ़ कर इतने रुप के हो गए, कितने हो गए? थ्रिक रुपीज के होगए? प्रेमिस क्या शोगर होगे बाई प्रेमिस कितने रुपीज से वैलू बढ़ गई 25000 कि लिए रहा सबको नेक्सट, प्रेपेड एक्सपेंसेज भी ब्रोट डाउन टूर्पीज 40% जो प्रेपेड एक्सपेंसेज या वो कितने रुपीज तक गट गए 40% तक टू वड है यानि वो घट कतितने हो गए 40% हो गए सो 40% हो गए तो हम यह पर हमने यह आती ही इसको शो कर दिया प्रिमिस को प्रिमिस को नहीं किया तो पहले हं प्रिमिसको शो करेंगे क्योंकि जो भी ओडिलु हो गई 3 L düş rocks हम तो इसको शो करेंगे next जो prepaid expenses थे वो brought down होगे 40% तक यानि घटकर 40% हो गए so हम यहाँ पर prepaid expenses जो है वो हम यहाँ पर कितने शो करेंगे क्योंकि वो घटकर कितने होगे 40% 20,000 के थे 20,000 का 40% so वो कितने होगे students 8,000 के होगे right for 20,000 के थे और वो 40% होगे means 8,000 के होगे तो loss कितने का हुआ 12,000 का loss वाना तो वो हम यहाँ पर शो करेंगे prepared expenses है तो prepared expenses कितना है 12,000 इलिए students जो भी profit loss होगे वो हम यहाँ पर शो करेंगे और जो उस assets या liabilities की value increase या decrease होकर होगे वो हम यहाँ पर शो करेंगे समझ गए okay next next adjustment हमें क्या किवन है our share of goodwill is valued 20,000 but he is unable to bring it in cash ठीक है so इसकी हम general entry कर देंगे क्या कर देंगे our goodwill नहीं लेकर है तो कहां से लेंगे उसके current account से यानि क्या entry हो जाएगी our current account debit our current account debit कितना 20,000 और sacrifice only कौन कर रहा है P क्योंकि Q का जो old share है वो भी 1 by 4 है और जो new share है वो 1 by 4 तो old minus new करोगे तो इसका तो क्या आएगा 0 आएगा sacrifice कौन कर रहा है P sacrifice कर रहा है तो यो total share हम किसको credit कर देंगे P को credit कर देंगे क्या entry हो जाएगी P is capital account P के capital account में क्या कर देंगे credit कर देंगे कितनी amount से 20,000 से समझ गए go down किसी को ओके next next जो adjustment है उसमें आपको क्या given है R bring in capital proportionate to his share of profit in the firm R जो capital लेका आएगा वो proportionate capital लेका आएगा तो ये हम जब P और Q की adjusted capital आ जाएगी उसके बाद हम firm की capital calculate करेंगे P और Q की adjusted capital के base पर and then हम जो capital firm की आएगी उसके according हम R की capital calculate करेंगे ठीक है so पहले हम P और Q की adjusted capital लेका आते है adjustment सारी complete हो चुकी है adjustment complete होने के बाद हमारा next step क्या होगा students next step क्या होगा कि जो भी items हमारे balance sheet में बच गए उन items कौन क्या करेंगे record करेंगे right so कौन-कौन से items बच गए students bank का balance 15,000 यह हमने record कर दिया है ठीक है और bank account अभी 2000 से debit हुआ है अभी जो कौन है जो R है वो capital लेके आएगा तो वो भी हमें इसमें अभी add करना है तो इसको भी छोड़ देते हम debtors debtors क्या करतेंगे record करतेंगे debtors की value कितनी है students 60,000 so debtors क्यों record करतेंगे stock stock की value stock को हमने record stock 6000 से क्या हो गए थे decrease हो गए थे 8000 से सबसे पहले ही record कर रख़ा है तो इसको भी record कर चुके prepaid expenses इसको भी हम record कर चुके है next का है plant and opportunity planted assimἱ को भी record कर चुके है premises premises को भी हम क्या कर चुके है record कर चुके समझ गे एके आई Queshian paper आपको given हो उसमें आप tick कर सकते हो, जो भी adjustment आप कर चुके हो, उसमें ब seitग कर सकते हो, टाकि आपको पता रहें कि जो भी unticked item है, उनी को आपने क्या करना है, शो करना है, वो ही remaining items है, एक लियर है, ओके, अब यहां पर क्या है, creditors आपको given है, creditors को मैंने record नहीं किया, तो क्रेडिटर्स क्या कर देंगे, रिकॉर्ड कर देंगे, क्रेडिटर्स कितना, 30,000, so क्रेडिटर्स को रिकॉर्ड कर देंगे, next हमारे पास क्या है, profit and loss का balance है, credit balance है, तो इसकी भी हमने क्या करनी है, यहां से यहां से इसको क्या कर देंगे, capital में क्या कर देंगे, एड कर देंगे, समझे, यहां से निकल के यह कहा चला जाएगा, capital में चला जाएगा, तो इसकी क्या entry कर देंगे students हम profit and loss account debit to Peeve capital account old partners में old ratio में इसकी क्या कर देंगे entry कर देंगे to use capital account किस ratio में students old ratio में तो यह कितना है 60,000 old ratio कितना है 3 is to 1 so 3 is to 1 कितना हो जाए गए 45,000 and 15,000 समझगे students so यह हमने इसकी entry कर दी capital accounts का balance की वन है तो capital account का balance हम का शो करेंगे capital में शो करेंगे buy balance brought down कितना है students 3,50,000 and 2,20,000 good out किसी को जितने भी remaining items थे उनको हमने शो कर दिया है next जितनी भी entries किये उनकी हम posting करेंगे तो जो first entry थी उसकी हम posting कर चुके है bank का bank में शो कर दिया 2000 revelation का revelation ने stock को minus कर दा इसको उन शो कर चुके है आर का current account debit हुआ तो आर का current account debit हुआ हम कहा शो करेंगे assets में शो करेंगे ours current account यह हमारी लिए debtors है ठीक है तो कितना कितना 20,000 से आर का current account हमने debit किया है यह हम क्या कर देंगे यह आपे show कर देंगे next Pika capital account credit हो रहा है so Pika capital account हमने maintain किया है Pika capital account credit कर देंगे किस से आर्ज current account है तो यहां शो कर देंगे ours current account कितना students है 20,000 सिर्फ किसका account credit करेंगे Pika credit हो रहा है next यह entry भी है P profit and loss account debit to P's and Q's capital account P और Q के capital account क्या हो रहे credit हो रहे so credit हो रहे तो इनके capital account credit कर देंगे credit है यह है students तो हम credit कर देंगे किस से profit and loss account से तो by profit and loss account कितनी कितनी amount है 45,000 and 15,000 कि लिए रहे हैं ओके तो आब हम क्या करेंगे इसके बाद जितनी भी entries थी उनकी हम posting कर चुके अब हम क्या कर देंगे balancing कर देंगे totaling करते है right so करते है इस साइड का total जो आ रहा है students हमारा वो कितना आ रहा है कम आ रहा है पर क्या जाएगा लोस ट्रांसफर टू पीज कैपिटल अकाउंट एंड क्यूस कैपिटल अकाउंट और और पार्टनर में और रेशो में इसको ट्रांसफर कर दिया जाएगा कितना लोस से students 20,000 यह 20,000 का लोस 3 to 1 के रेशो में so 4 से divide करेंगे तो कितना जाएगा 15,000 and 5,000 गो doubt किसी को यह लोस है तो लोस का शो करेंगे students debit side शो करेंगे ठीक है minus करेंगे capital account से और minus करने के लिए capital account को क्या करेंगे debit करेंगे और कुछ ना भी समझ में आए तो यह का जाएगा क्रोस में जाएगा क्या है यह लोस है उनके इससे का कितना 15,000 and 5,000 गोड़ाउट श्रेंट्स नो ओके सो अब हम क्या करेंगे इसकी totaling कर लेंगे जितनी भी entries थी उनकी हम posting कर चुके हैं entry, posting करने के बाद हम क्या करेंगे उनकी balancing कर देंगे, totaling कर देंगे 2,35,000 इसका जो हम balance calculate करेंगे यह कितना जाएगा हमारे पास है 70 and 70 कितना जाएगा 4,15,000 4,15,000 and 2,35,000 इनकी जो closing balance है, 2 balance है carried down, यह कितना आगया 4,00,000 वर्ष्प्रिकेंट्स यह कितना आगया, 2,30,000 ठीक है? अब किसकी capital हमें calculate करनी है? किसकी capital calculate करनी हमें? R की capital calculate करनी है तो इनकी जो adjusted capital है, जो सारी adjustment करने के बाद जो इनकी capital आई पी और क्योंकि वो कितनी capital आई? 4,00,000 and 2,30,000 तो इसे ही के base पर हम क्या करेंगे? फर्ष्प्र हम की capital calculate करेंगे और फिर किसकी capital calculate करेंगे? R की capital calculate करेंगे ओके? तो कैसे करेंगे हम? ये entries हम posting कर चुके हैं ये सारी entries तो हम इसको रव कर देते है देखो हमें P और Q की total capital गीवन है और हमें P और Q का total share भी गीवन है तो उसके proportionate हम फर्ष्प्र हम की capital calculate कर सकते हैं P और Q का total share कितना है? new share 2 by 4 and 1 by 4 P and Q का जो total share अगर हम calculate करते हैं तो वो 2 by 4 plus 1 by 4 तो ये कितना आता है? 3 by 4 और P और Q की अगर हम total capital निकारे P's capital plus Q's capital अगर P और Q की दोनों की total capital calculate करें तो वो कितनी आती है? 4 lakh and 2 lakh 30,000 कितनी? 4 lakh plus 2 lakh 30,000 तो students ये आती है 6 lakh 30,000 ये उन दोनों का total share है new share है और ये उन दोनों की total new capital है ठीक है? उन दोनों की total new capital है और ये उन दोनों का total क्या है? new share है तो दोनों का जो total new share है वो कितना है? 3 by 4 3 by 4 की according उनकी capital कितनी है? दोनों की 6,20,000 अब इनी की capital के pace पर हमें किसकी capital calculate कर नहीं है फरम की capital calculate कर नहीं है तो जब 3x4 के लिए दोनों partner 3x4 share के लिए दोनों partner 6,30,000 की capital invest करते हैं तो फरम का share कितना होता है 1, तो 1 के लिए कितना हो जाएगा 6,30,000 और ये 3x4 इदर आके dividing हो जाएगा 3x4 यानि इसका reciprocal कर देंगे कितना हो जाएगा ये 4x3 तो ये हमारे पास हो जाएगी कितनी 3 to the 6 and 3 by the 3 ये आद जाएगा 8,40,000 कितना जाएगा students 8,40,000 8,40,000 किसकी capital calculate कर नहीं है capital of the firm क्या आगई ये total capital of the firm total capital of the firm कितनी आगई 8,40,000 अब हम किसका share निकाल सकते इसमें से किसका share find out कर सकते है r का share find out कर सकते है न r का share कितना आएगा r share of capital r का share कितना आजाएगा 8,40,000 और r का share है 1 by 4 कितना share r का 1 by 4 so ये हमारे पास हो जाएगा 2,10,000 so r कितनी capital लेका आएगा 2,10,000 इस तरीके से आपको question में जेसी आपको information given हो उसके according capital calculate कर नहीं है कुछ questions में आपको ये given होता है कि suppose गरो इसी question में माल लो इस question में आपको क्या given होता है चलो पहले हम इसको record कर लेते हैं फिर मैं आपको सुंजाता होगी सब कहीं आप confuse हो जाओ बाइ बैलेंस से ब्रोट डाउं ये capital हम transfer कर देंगे कितनी फोर लैक एंड टू लैकर 30,000 राइट चाहे तो ये जो एंट्री है ये जो टू लैक 10,000 की जो capital लेके आया है इस capital को हम यहां पे भी शो कर सकते थे बाइ बैंक अकाउंट 210,000 और यहीं पे हम शो कर सकते थे लेकिन फिर जो next जो topic है adjustment of capital when old partners capital adjusted जब old partners की capital adjusted करने हो when required तो old partners capital adjusted तो उस case में आपको क्या करोगे उस case में आपको इसी तरीके से करना पढ़ेगा ठीक है सो मैं चारा हूं कि आप पहले ही essay करो ताकि आपको जो next जो topic है उसमें problem ना हो ठीक है सो इसी तरीके से आपने करना है यह कितनी capital लेक आएगा 210,000 इसके लिए हम क्या entry करेंगे students bank account debit to कौन है यह 2R's capital account कितनी capital लेक आएगा 210,000 कितनी 2,10,000 सो 2,10,000 हम यहाँ भी show कर देंगे by bank account कितनी capital लेक आएगा यह 2,10,000 कितनी students 2,10,000 और अब हम इसकी क्या कर देंगे totaling कर देंगे right सो 2,10,000 2,30,000 and 4,00 यह इनकी closing capital आजाएगी यहाँ पर 2 balances carried down 4,00,000 2,00,000 30,000 and 2,10,000 right so students हमें करना क्या है यह जो capital आई यह हम कहाँ शो कर देंगे balance sheet में शो कर देंगे यह जो entry है इसकी हमने posting capital account को तो credit कर दिया capital account में तो posting कर दी लेकिन bank account debit हुआ है तो हम इसमें प्लस कर देंगे bank में भी प्लस कर देंगे 2,10,000 so bank का balance कितना आएगा 15 and 2,17 and 2,10,000 so यह जाएगा 2,27,000 कितना जाएगा 2,27,000 so यह इस entry की हम posting कर चुके है next यह जो भी capital का balance था यह capital का balance हम capital account में transfer कर देंगे किस-किस का P, Q and R का यह जो balance है कितना student से 4,00,000 R का जो हमें given है Q का जो हमें given है वो 2,30,000 and जो R का जो balance given हो कितना है 2,10,000 totaling करेंगे तो यह हमारे पास आजाएगा 8,40,000 क्योंकि निव फर्प जो total capital हो कितनी है 8,40,000 so हम यह calculate करेंगे कितना आएगा वो 8,40,000 इस side का total करते है तो यह हमारे पास आजाएगा 40,38,77,000 dear students आप इदर का total करोगे तो यह भी यह आएगा 8,77,000 7 to 9 9 or 8 17 वो ही आएगा 8,77,000 आप calculate करेंगे dear students मैं आपको बता रहा था कि question में आपको इसमें तो क्या गिवन था कि R brings in capital proportionate to his share of profit in the firm आप में इस तरीके से आपको question में given था तो आपने क्या किया इसमें जो old partners थे उनके base पर आपने किसकी calculate करी firm की capital calculate की और firm की capital में से किसका जो new partner है R है उसकी capital आपने चाहा कर ली calculate कर ली question में इस question में ऐसे भी given हो सकता था कि R brings one-fourth of the combined capital of one-fourth of the combined capital of P and Q तो P और Q की आपने combined capital calculate की थे कितनी आई थी 6,30,000 question में यह भी हो सकता था कि one-fourth of the combined capital of P and Q suppose करो question में क्या given है R brings one-fourth R brings one-fourth of the combined capital of P and Q P और Q की combined capital का कितना one-fourth तो P और Q की पहले combined capital निकालेंगे P और Q की combined capital हमने निकाल रखी है 4,00, and 2,30,000 यह कितनी आईगी 6,30,000 कितनी आईगी students 6,30,000 इस 6,30,000 का इस combined capital का P और Q की combined capital का 6,30,000 का कितना लेके आएगा R 1-5 तो इसको 1 by 5 से क्या कर देंगे multiply कर देंगे जो भी आएगा suppose करो calculate करें तो यह कितना आजाएगा 5 and 5 यह carry 1 करेंगे 5 to the 10 and 5 तो यह आजाएगा students 1,26,000 डबल भी करेंगे तो यह आएगा ठीक है तो कितना आजाएगा यह 1,26,000 तो R कितनी capital लेके आथा 1,26,000 समझ गे? तो question में अगर आपको जिस जैसे given है आपको आपको question में जिस के जैसी information given है उसी के according जो new partner है उसकी जा calculate कर दोगे capital calculate कर दोगे समझ गे? तो आपको combined capital या फिर कोई other statement given हो तो उसके according में capital आप calculate कर सकते हो समझ गे? बस आपने ध्यांग यह रख रहा है कि पहले आप क्या करोगे? पहले जो भी old partners है उनकी capital calculate करोगे और फिर उनके base पर जैसा आपको question में given हो combined capital का या proportionate अगर proportionate का है तो पहले firm की capital calculate करोगे and then आप calculate करोगे combined capital का है तो जो भी है उनकी capital को combine करोगे और combine करने के बाद 15th, 14th जो भी का है उसके according calculate करोगे समझगे? और जो भी वो capital ले क्या है उसकी आप entry करोगे उसकी entry यहां posting करोगे जो भी bank account debit credit हुआ है sorry debit जो हुआ है उसको आप bank में भी क्या कर दोगे या cash में भी क्या कर दोगे एड कर दोगे यह students यह मत बोल देना R का जो भी आप entries करते हो उस entries की complete posting करनी है आपने capital account में या फिर balance sheet में जो भी increase decrease हो रहा है वो आपने hand to end क्या करना है शो करना है समझगे? यह mistake आप मत करना है जो भी transaction आप कर रहे हो उनको hand to end क्या करना है? दिखो समझगे? So students next lecture में हम क्या करेंगे? next lecture में यही हमारा topic होगा adjustment of capital लेकिन उसमें जो old partners की capital है वो क्या करनी होगी? वो हमें re-adjust करनी होगी किसके according? जो new partner है आप तो क्या हो रहा है? कि जो old partners के base पर new partner अपनी capital लेके आ रहा है next topic में क्या होगा? कि जो new partner है उसके base पर old partner अपनी capital को क्या करेंगे? re-adjust करेंगे so यह topic हम next lecture में करेंगे okay? thank you thank you for watching